Hello guys, welcome to our YouTube channel English Honours Hub. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज के वीडियो में हम DSC 12 शुरू करने जा रहे हैं, Indian writing in English translation. इसका पहला वर्क the shroud, shroud मतलब कि कफन, इसको लिखा है मुंशी Premchand ने। सो आइए सबसे पहले ऑथर के बारे में जानते हैं। मुंशी Premchand का तो नाम आपने सुना ही होगा, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हिंदी राइटर्स में से एक हैं। इनके जो वर्क्स हैं ज़्यादातर गरीब के ऊपर होते हैं कि गरीबों को कैसे दबाया जाता है, उन्हें कैसे ऑपरेस किया जाता है। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला है, साथ ही साथ इन्हें पद्म भूषण अवार्ड भी मिला है। Premchand के जो वर्क्स होते हैं इनको काफ़ी सारे लैंग्वेजेस में कन्वर्ट किया गया है, ट्रांसलेट किया गया है, जैसे कि इंग्लिश, उर्दू, बंगाली, मराठी और साथ ही साथ इनकी जो कहानियाँ होती है उन पे फिल्म्स भी बनाई गई है और इंडियन टेलीविज़न सीरियल्स भी बनाए गए हैं। सो आइए अब हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। तो ये कहानी है एक बाप और बेटे की, घीसू और माधव की। ये अपने घर के बाहर आग जला के बैठे हुए हैं और रात का समय है। घर के अंदर जो है माधव की वाइफ बुधिया बुधिया है जो कि अभी लेबर पेन में है और वो दर्द के मारे बहुत ज़्यादा चिल्ला रही है। घीसू माधव को कहता है कि जाओ एक बार देख आओ बुधिया को कि वो इतना क्यों चिल्ला रही है। तो माधव कहता है कि कोई पॉइंट नहीं है उसको देखने का, इससे बेहतर होगा कि वो मर ही जाए। तो घीसू बोलता है कि तुम्हारा तुम कितने पत्थर दिल हो। तो फिर नरेटर उसके बाद हमें कैरेक्टर्स की बैक स्टोरी बताते हैं। ये बताते हैं कि घीसू माधव एक बहुत ही अनटचेबल कास्ट से आते हैं और पूरे विलेज में इनको जाना जाता है कि बहुत ज़्यादा लेज़ी हैं, बिल्कुल काम धंधा नहीं करते हैं। हालांकि विलेज के अंदर बहुत सारे जॉब्स हैं, लेकिन फिर भी घीसू और माधव जो हैं वो कोई भी काम नहीं करते हैं और कोई भी इनको हायर भी नहीं करता है काम पे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बैड वर्कर्स है, बहुत ज़्यादा कामचोर है और ये बस अपने घर पे पड़े रहते हैं और अपना पेट भरने के लिए ये दूसरों के फील्ड से आलू हो गए, मटर हो गए और बाकी सारे क्रॉप्स जो हैं वो चुरा के खाते हैं। माधव और बुधिया जो है उनकी शादी को एक साल हुआ है और इस टाइम में बुधिया ने बहुत ज़्यादा काम किया है माधव और घीसू को खिलाने के लिए। इस यही एक कारण है जिसकी वजह से ये दोनों और ज़्यादा लेज़ी हो गए और कुछ काम धंधा नहीं करते हैं। ये सोचते हैं कि बुधिया तो है ही हमें खिलाने के लिए, तो हम क्यों काम करें।
अब ये दोनों बैठे हुए हैं आग के सामने और ये पटेटोज़ खा रहे हैं। ये वही पटेटोज़ हैं जो कि ये दूसरों के फील्ड से चुरा के लाए हैं। घीसू और माधव जो हैं इतने ज़्यादा इम्पेशेंट है कि ये रुक ही, ये इतना भी इंतज़ार नहीं कर सकते कि जो आलू है वो ठंडे हो जाए उसके बाद ये खाए। ऐसा इसीलिए क्योंकि ये जो है कुछ काम धंधा करते नहीं है, इनके घर में अनाज तो रहता नहीं है खाने के लिए, एक दो दिन पे इन्हें कुछ खाना मिलता है, इसकी वजह से इसी वजह से दोनों आग में से तुरंत निकाल के ही आलू खाने लगते हैं, जिसकी वजह से उनकी जीभ जल जाती है और उनकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। घीसू दोबारा से माधव को कहता है कि एक बार बुधिया को देख आओ, तो फिर माधव फिर से मना कर देता है कि अगर कल को बच्चा पैदा हो गया तो हम उसे खिलाएंगे क्या, क्योंकि हमारे घर में तो बिल्कुल भी अनाज है ही नहीं। तो घीसू बोलता है कि कैसे भी हम मैनेज कर लेंगे, जो भी हमें विलेजर से मिलेगा वो हम खिला ही देंगे कैसे ना कैसे। फिर जैसे जैसे घीसू और माधव पटेटोज़ खा रहे हैं तो घीसू को एक दावत याद आती है जब वो 20 साल पहले एक लैंड ओनर की शादी में गया था। वहाँ पे उसने, वो एक ही ऐसा टाइम था जब घीसू ने पूरा पेट भर के खाना खाया था और वो बोलता है कि लैंड ओनर बहुत अच्छा था क्योंकि उसने बोल रखा था कि कोई भी जित कितना भी खा सकता है, जिसका जितना मन करे, फूड पे कोई भी लिमिट नहीं है। तो माधव कहता है कि काश आज भी कोई ऐसी ही दावत रखे, बट घीसू कहता है कि आजकल लोग ऐसी दावतें नहीं रखते हैं क्योंकि लोग ज़्यादा मनी को बचाना प्रेफर करते हैं रादर देन वेडिंग्स पे खर्च करने के। फिर जब उनका खाना ख़त्म होता है तो घीसू और माधव वहीं लेट जाते हैं फायर के पास ही। बुधिया जो है अभी भी चिल्ला रही है और जब सुबह होती है तो माधव घर के अंदर जाता है और देखता है कि बुधिया मर चुकी है, साथ ही साथ जो उसका बेबी था वो भी पेट में ही मर चुका है। माधव और घीसू जो है वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगते हैं, अपनी छाती पीट पीट के वो रोने लगते हैं। और फिर जो नेबर्स होते हैं, उनके आसपास के पड़ोसी होते हैं, वो आते हैं उनको कंसोल करने के लिए। दोनों जो है बाप बेटे वो विलेज लैंडलॉर्ड के पास जाते हैं, बोलते हैं, रोते हुए बोलते हैं कि साहब, दोनों बोलते हैं साहब हमें कुछ पैसे दे दीजिए, हमारे घर में जो है अभी डेथ हुई है और हम चाहते हैं कि बुधिया का हम प्रॉपर अंतिम संस्कार कर पाएँ। लैंडलॉर्ड उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, लेकिन बिना कुछ कहे उन्हें दो रुपये दे देता है। फिर माधव और घीसू जो है वो भीख मांगना चालू रखते हैं पूरे विलेज में और ऐसे भीख मांगते मांगते उनके पास पाँच रुपये जमा हो जाते हैं, साथ ही साथ कुछ लकड़ियाँ और कुछ अनाज भी इकट्ठा हो जाता है।
फिर जो महिलाएं हैं गांव की वो आती है बुधिया की बॉडी को देखने के लिए। वहीं जो दूसरे विलेजर्स हैं वो बैम्बू पोल्स बना रहे हैं जिससे कि डेड बॉडी को ले जाया जा सके। फिर उसके बाद माधव और घीसू जो है वो मार्केट जाते हैं shroud ख़रीदने के लिए, जिससे कि बुधिया की बॉडी को कवर कर पाए। मार्केट के अंदर जो बाप बेटे हैं दोनों ही ढूंढते हैं shroud को और वो सोचते हैं कि shroud जो है वो shroud ख़रीदने का मतलब ही क्या है, क्योंकि वो भी तो बॉडी के साथ जल ही जाएगा, तो हम उस पर पैसे क्यों खर्च करें। सो वो बहुत ज़्यादा क्लॉथ सेलर्स के दुकानों में देखते हैं बट कुछ भी ख़रीदते नहीं हैं। ऐसे करते करते पूरा दिन निकल जाता है और शाम हो जाती है। शाम होते होते घीसू और माधव जो है वो एक वाइन शॉप में चले जाते हैं। पहले तो वो थोड़ा झिझकते हैं कुछ ऑर्डर करने से, लेकिन फिर घीसू जो है काउंटर पे जाता है और एक दारू की बोतल मंगाता है, साथ ही साथ कुछ नाश्ता वगैरह भी मंगाता है वो, और फ्राइड फ़िश भी मंगाता है। फिर वो आराम से पीसफुली बैठते हैं वरेंडा पे और घीसू और माधव जो है वो ड्रिंक करते हैं और फिर दोबारा से वो डिस्कस करने लग जाते हैं shroud के बारे में। घीसू पूछता है कि shroud ख़रीदने का मकसद ही क्या है, क्या पॉइंट है इसका, क्योंकि वो भी तो जल ही जाएगा। माधव कहता है कि ज-, जो भी गिफ्ट्स हम डेड बॉडी को चढ़ाते हैं वो उसके अगले जन्म में काम आता है। घीसू कहता है कि अमीरों के पास ही इतने पैसे होंगे कि वो डेड बॉडी पे खर्च कर सके, हम जैसे गरीब का क्या, हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम किसी डेड बॉडी पे इतना पैसा खर्च कर सकें। माधव जो है वो सोचता है कि हम लोगों को क्या कहेंगे कि डोनेशन कहाँ गया, हमने उसका क्या किया। तो फिर घीसू बोलता है कि अरे क्या ही हो गया, हम कोई बहाना बना देंगे। फिर माधव और घीसू और ज़्यादा खाना मंगाते हैं और ज़्यादा ड्रिंक मंगाते हैं और नियरली अपना सारा डोनेटेड मनी खर्च कर देते हैं। वो कहते हैं कि बुधिया पक्का स्वर्ग जाएगी क्योंकि उसने कोई भी गलत काम नहीं किया अपनी लाइफ में और मरते मरते भी हमें सुकून की ज़िंदगी दे गई, हमें डोनेशंस दे गई, जिसकी वजह से आज हम यहाँ पे बैठ के इतनी मस्त पार्टी कर पा रहे हैं, इतना अनलिमिटेड फूड खा पा रहे हैं और ड्रिंक पी पा रहे हैं। फिर माधव कहता है कि अगर हम भी हेवन चले गए और वहाँ पे जाके बुधिया ने हमसे पूछा कि हमने उसे, अ, मरते टाइम shroud भी नहीं दिया, तो फिर हम, हम क्या जवाब देंगे। तो घीसू बोलता है कि अरे हो जाएगा बंदोबस्त, हम अपने अभी अपनी ड्रिंक पे फोकस करते हैं। तो जैसे जैसे और रात होती है तो वाइन शॉप में और ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो जाती है और जो गांव के लोग होते हैं वो देखते हैं कि इनके घर में अभी अभी एक मौत हुई है और ये लोग यहाँ पे बैठ के पार्टी कर रहे हैं।
उसके बाद जो है माधव का जब खाना खाया हो जाता है तो वो अपना बचा कुचा खाना जो है एक भिखारी को दे देता है। ये उसकी ज़िंदगी का पहला टाइम है जब उसने किसी को दिया है, ना कि किसी से मांग के खाया है। और अब अब उसको बहुत ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है ऐसा करते हुए। और वो भिखारी को कहता है कि तुम ये खाना खा लो और बुधिया को ब्लेसिंग ज़रूर देना। फिर माधव कहता है कि बुधिया जो है वो क्वीन ऑफ हेवन बनेगी। फिर उसका मूड तुरंत चेंज हो जाता है, वो तुरंत रोने लगता है, बोलता है कि बुधिया ने कितना ज़्यादा सफ़र किया अपनी लाइफ में। घीसू बोलता है कि तुम रो मत, बुधिया बहुत लकी है कि वो इतनी जल्दी इस वर्ल्ड से चली गई, क्योंकि वर्ल्ड बिल्कुल भी रहने लायक नहीं है। घीसू और माधव दोनों ही फिर नाचने गाने लगते हैं क्योंकि इनकी उन्होंने बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर ली है और इतनी ज़्यादा ड्रिंक करने के बाद वो फाइनली नीचे गिर जाते हैं और यहीं पर कहानी ख़त्म हो जाती है। सो, अब हम themes की तरफ बढ़ते हैं। पहली थीम है poverty and class inequality. Premchand के ज़्यादातर जो वर्क्स होते हैं उसके अंदर वो पोवर्टी के बारे में बताते हैं कि कैसे गरीब लोगों को दबाया जाता है, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है। सेकंड है सोशल एंड कास्ट डिस्क्रिमिनेशन। यहाँ पे भी हमने देखा कि कैसे एक्सप्लॉयटेशन हुआ है बुधिया का। बुधिया ने कभी किसी के लिए बुरा नहीं चाहा, लेकिन फिर भी उसकी डेथ हो गई। थर्ड है एक्सप्लॉयटेशन एंड पावर डायनेमिक्स। काफ़ी सारी स्टोरीज डिपिक्ट करती है कि एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है वीक लोगों का बाय द पावरफुल, चाहे कोई वेल्दी लैंडलॉर्ड किसी पुअर किसान का एक्सप्लॉयटेशन करे, कोई एम्प्लॉयर किसी वर्कर का एक्सप्लॉयटेशन करे, या फिर मेन जो है वो वुमेन को एक्सप्लॉइट करे। इस कहानी के अंदर भी हमने देखा कि जो बुधिया है उसने इतना ज़्यादा हार्ड वर्क किया इन दोनों मेन को खिलाने के लिए, इनकी टेक केयर की, फिर भी एंड में उसे क्या मिला, उसे सिर्फ मौत मिली। सो, यहीं पे हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और ये नोट्स आप ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching.
खत्म, bye bye, tata, good bye.